Welcome to our channel eddy education. पिछले वीडियो में हम लोग जाने थे ISRO क्या है, इंस्कोपार क्या है, इसकी स्थापना कब हुई, इसका कार्य क्या है और यह किसके अंतर्गत कार्य करता है। इस वीडियो में हम लोग जानेंगे satellite यानी उपग्रह क्या होता है, man made satellite क्या है, natural satellite क्या है और भारत का पहला स्वदेशी निर्मित satellite यानी उपग्रह कौन सा है, यह कब तैयार हुआ और इसे कहाँ से launch किया गया, और अंत में जानेंगे Launched Vehicle क्या होता है। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए, Subscribe कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। सबसे पहले हम लोग जानेंगे satellite यानी उपग्रह क्या होता है। इसे आसान भाषा में समझें, वैसा ग्रह जो किसी दूसरे ग्रह की परिक्रमा करे या चक्कर लगाए उसे उपग्रह कहते हैं। उदाहरण के तौर पर चंद्रमा पृथ्वी का चक्कर लगाता है तो चंद्रमा एक प्रकार से उपग्रह हुआ। पृथ्वी भी एक प्रकार की उपग्रह है क्योंकि पृथ्वी भी सूर्य की परिक्रमा यानी चक्कर लगाती है, इसलिए पृथ्वी को भी उपग्रह बोलेंगे। यानी वैसा ग्रह जो किसी दूसरे ग्रह का चक्कर लगाए परिक्रमा करे तो उसे उस ग्रह का उपग्रह यानी satellite कहते हैं। आमतौर पर जो भी satellite बोला जाता है इस प्रकार के, तो उसे natural satellite यानी प्राकृतिक उपग्रह कहते हैं। मनुष्य के द्वारा बनाए गए satellite को man made satellite बोला जाता है। सामान्यतः जब भी हम लोग satellite कहते हैं इसका तात्पर्य man made satellite से होता है, न कि natural satellite से। इस वीडियो में हम लोग जानेंगे satellite यानी man made satellite क्या होता है। अब हम लोग जानेंगे भारत का पहला स्वदेशी उपग्रह कौन सा है और इसे कब launch किया गया और कहां से launch किया गया। आर्यभट्ट भारत का पहला स्वदेशी निर्मित यानी pure made in India satellite है, जो ISRO की देखरेख में पेन्या बेंगलोर के निकट स्थित है, वहां तैयार हुआ। 360 किलोग्राम वाले आर्यभट्ट उपग्रह को 19 अप्रैल 1975 को रूस के कैप्टुसिन यार नामक वोल्गोग्राद launch स्टेशन से पृथ्वी के लो ऑर्बिट में कॉस्मोस 3M launch vehicle से सफलतापूर्वक launch किया गया। इस उपग्रह का नाम हमारे देश भारत के महान गणितज्ञ आर्यभट्ट के नाम पर रखा गया। इस ऐतिहासिक क्षण के याद में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने दो रुपए के नोट के पिछले हिस्से पर आर्यभट्ट उपग्रह का चित्र 1976 से उन्नीस सौ संतानवे तक दर्शाया गया। साथ ही रूस ने उन्नीस सौ चौरासी में अपने स्टाम्प पैड पर आर्यभट्ट सहित भास्कर वन और भास्कर टू को अपने स्टाम्प पैड पर दर्शाया। अब हम लोग जानेंगे आर्यभट्ट का उद्देश्य क्या है। इसका मुख्य उद्देश्य एक्सरे, खगोल विद्या, वायु विज्ञान और सौर भौतिकी से जुड़े प्रयोग करना था।
साथ ही आपको बता दें कि चाइना जो भारत का पड़ोसी मुल्क है, उसने 24 अप्रैल 1970 को अपना पहला उपग्रह सफलतापूर्वक लॉन्च कर लिया था। अब हम लोग जान लेते हैं Launched Vehicle क्या होता है। इसे आसान भाषा में समझे तो जैसे मान लीजिए आपको भारत से रूस जाना है और आप वायु मार्ग से एरोप्लेन के द्वारा जाते हैं, इसमें एरोप्लेन Launched Vehicle का काम करता है और आप satellite होंगे। वैसे ही वैसे ही किसी भी satellite को पृथ्वी के उसके ऑर्बिट में छोड़ने के लिए हम लोग Launched Vehicle का प्रयोग करते हैं, जिससे satellite को पृथ्वी के ऑर्बिट में छोड़ा जा सके। ISRO का प्रमुख launch vehicle P S L V, G S L V, S L V, A S L V, R L V इत्यादि है। Launched Vehicle से रिलेटेड विस्तार से किसी दूसरे वीडियो में बात करेंगे। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो हमारे पेज को लाइक कीजिए, Subscribe कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। धन्यवाद।